हलो दोस्तो वेलकम टो आवर चैनल आशा करती हो आप सब बहुत बढ़िया होंगे और मैं आपके दोस्त यानि की होस्ट आज एक ने रेसीपी के साथ आई हूँ तो दोस्तो आज बनाने जारी हूँ वेज बिर्यानी बोवी कुकर में बहुती स्वाधिस्ट होते हैं तो आईए बागी की वीडियो देखते हैं और दोस्तो कोई स्कीप ना करें वीडियो को एम तक देखिए और जो भी मेरे न्यू फ्रेंड है जिनोंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी बिन्स लेमन गाजर ग्रीन चिली फुलगबी आलू टमाटर और प्याज यहाँ परपनील ले लिया और चावल को मैंने अधा गंटा पहले भिगा के रख्यों अध्रक लेसुन और प्याज का पेस्ट है दही है और यह प्याज और रसुन का पेस्ट है आज जो बिडियानी बनाने जारी हूं वोकुकर में बनाऊंगी और उसमें तेल एट कर चुकी हूं तिल गरम हो चुके है और सबसे पहले खरा मसाला एट करूंगी उसके बाद अध्रक लेसुन और प्याज का पेस्ट एट करके दो मिनिट हलका लॉयल लॉव फ्लेम में फ अब उसमें कटा हुआ पियाज एट कर यूँ और उसे भी हलका सा फ्राई कर लूँगे अब उसमें सारी बेजिटिबल एट करेंगे उसके बाद मसाला एट करेंगे हल्ली पावडर रचली पावडर जीरा पावडर धनिया पावडर नमक स्वाद अनुसार पिर अची तरह से बेजिटिबल को मिक्स कर रहाँगी अब उसमें गड़म मसाला एट कर रही हूँ टमाटर ग्रीन चिल्ली पावडर दॉट जब दया है अब उसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेती हो प्वाद अब उसमें चाब एट करेंगे और अब एट ने आध जोड़म पनीर एठ करने में हैं तो आपको में लोग कर एकट ददीने के sontAm PHP , 15 なट मेशना नहीं ञाते हैं नहीं तो यह बिर्यानि के बदले इंधोरी बन जाएगा तो अब पानी हट करने हैं अब टीर एठी नगी नगीजिक ने आपकोण चुछ भी और लास्ट में लेमन जो सेट कर रहे हूँ और उसे फिर एक बार मिक्स कर लेती हूँ इसके बाद हम कुकर की ढखकल लगा देंगे और फ्लेम को मीडियम पर रखेंगे और सिब दो सीटी लगाएंगे दो सीटी लगानी के बाद मैंने गैस को बंद कर दिया कुछ दिर इसी रख दिया अब उसे एक बार चेक कर लेती हूँ तो देखिए बेज बिडिया ने बन के तयार हो जुके हैं बहुत सुन्दर देख रही है तो अभी उसे सर्फ कर लेती हूँ दोस्तो वीडियो को एम तेख देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया अब सबको ये वीडियो कैसा लगा जरूर कोमेंट करके बताईए और अपनी फ्रेंड फैमिली के साथ वीडियो शेयर कीजिए